makar rashi वालों के लिए सूर्य भगवान का ये तीन गोचर, ये तीन गोचर सबसे ज्यादा इफेक्टिव रहता है, जो साल भर का रिकवरी कर देता है। makar rashi पकड़ लो, आफ्टर जनवरी सेकंड हाउस में सूर्य रहेंगे, थर्ड हाउस में थोड़ा एनर्जी दे दिए दे दिए, लेकिन वो खर महीना हो जाता है। फोर्थ फिफ्थ सूर्य वहां बिगाड़ के काम रखते हैं, छठा में आपका शत्रु निवारण कर देते हैं। सप्तम में सूर्य भगवान आए तो बीवी के साथ टेंशन हुआ देते हैं। अष्टम में गए तो रोग बीमारी दे दिए, नवम में गए तो, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम, थोड़ा सा आध्यात्मिक प्रॉब्लम देते हैं। लेकिन दस ग्यारह बारह सूर्य यहां makar rashi वालों को बड़ा कंट्रोल एनर्जी सप्लाई करते हैं, ठीक है। लेकिन इस बार का गोचर क्या हो गया है, इस बार मतलब इस महीना का सूर्य makar rashi के लिए जो गोचर है ये बड़ा बड़ा पिकुलियर कंडीशन बन रहा है। तो जब तक यहां जो देने वाले थे, यानी जो पूरा साल भर का रिकवरी अगर ये एम्प्टी गोचर था तो कर देते, लेकिन सूर्य भगवान यहां पर केतु को क्रॉस किए दसम में, मंगल को कंबस्ट कर दिए, फिर आगे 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 जाएंगे, चलो यहां तो चल जाएगा, जो कर दिए कर दिए। जब आपके लाभ के घर में घुसेंगे तो वहां पर एकदम दोनों गधे बैठे हुए हैं, शनि और राहु, दोनों सूर्य भगवान को एकदम फुल प्रश्रापित योग में देख रहे हैं। तो सूर्य भगवान तो देंगे लेकिन ले जाएंगे, ये प्रॉब्लम करा देंगे वो लोग, मतलब लाभ तो आया लेकिन रुक गया। तो यहां ये जो मैं तीन महीना के लिए बोला था, मैं कहूंगा डेढ़ साल के लिए करना पड़ेगा अगर लाभ कमाना है तो। लाभ कमाना है तो सुबह सूर्य को देना पड़ेगा। उसके बाद सूर्य भगवान कहां जाएंगे? द्वादश में, makar rashi के द्वादश में। तो बना प्रचंड राजयोग, खाली राजयोग नहीं, महाराजयोग, क्योंकि अष्टमाधिपति द्वादश में विपरीत राजयोग। इसका फायदा आपको सूर्य भगवान नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि यहां खर्चा को बढ़ा देंगे, विदेश यात्राओं को एक्टिवेट करा देंगे, कोर्ट कचहरी माली मुकदमा, जीएसटी, जीएसटी जिसका नहीं रहेगा उसके पीछे दौड़ा देंगे, बाबू मेरा टैक्स निकालो, सरकारी हूं सरकार हूं मैं। लेकिन लेकिन विपरीत राजयोग भी, अष्टमाधिपति द्वादश में आना मतलब विपरीत राजयोग का भी तो फल मिलना है। तो इस सेक्टर में अगर आप सूर्य को खुपचे में लिए हो, सेटिंग किए हो, ठीक है ना, तो ये एक्शन तो होगा लेकिन आप उस रिएक्शन में फंसोगे नहीं। यानी जो सुपर नेगेटिव था makar rashi के लिए वो सुपर पॉजिटिव में कन्वर्ट होगा अगर सूर्य भगवान को सुबह सुबह पानी देते हो, उगते ऊर्जा को। अच्छा, दूसरा क्या बिंदु था कि इस समय ये जो सूर्य का गोचर makar rashi को क्या करेगा, अनकंट्रोल्ड डे दिनचर्या बना देगा। तो मॉर्निंग सोर्स the day, सुबह को अगर, सुबह का एनर्जी को अगर बैलेंस करते हो तो समझ लेना कि होल ऑफ the day के ऊपर आपका कंट्रोल रहेगा।
लोगों, देखिए मैं राशिफल बोलता हूं तो कुछ बोलते हैं हमारे ऊपर लागू नहीं होता है। क्यों नहीं लागू होता है? क्योंकि वो लोग डेली प्रैक्टिस करते हैं स्पिरिचुअल। लेकिन उन makar rashi को पकड़ो जो कभी भी सूर्य को पानी नहीं देता या कोई स्पिरिचुअल प्रैक्टिस जब तब शनि होनी हनुमान चालीसा नहीं करता, उसको एकदम हंड्रेड परसेंट राशिफल लगता है, उसका दिन खराब चलता है। तो ये तीन दिन, ये तीन महीना और ये डेढ़ साल इसलिए बताया था। अब आता हूं आपके प्रश्न में।